नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आवाज जा रही है? हाँ ठीक है, सब सेट है, ओके। तो हम लोग adjectives पढ़ रहे हैं। adjectives में सारे रूल्स को हम लोग देख रहे थे। कल हम लोग कहाँ तक पहुँचे थे कि किसी भी सेंटेंस में क्या लगा हुआ रहे, अगर लिखा हुआ रहे कॉम्पैरेटिवली या रिलेटिवली या प्रीफरेबली, ये अगर लिखा हुआ रहे तो आप कभी भी कंपैरेटिव डिग्री नहीं लगाइएगा, बल्कि पॉजिटिव डिग्री लगाइएगा। ठीक है। सिंपल फॉर्मेट कहने का मतलब क्या होता है, एडजेक्टिव अपने सिंपल फॉर्मेट में होना चाहिए। इसका मतलब क्या होता है, कौन सा डिग्री होता है, पॉजिटिव डिग्री होता है। ठीक है। अब यहाँ से हम लोग आगे चलेंगे। अगला कह रहा है कि किसी भी एडजेक्टिव के बाद that clause का प्रयोग हुआ हो, मतलब दैट का यूज करके कोई सेंटेंस आगे लिखा जा रहा हो, तब अगर एडजेक्टिव से पहले टी ओ ओ टू जो एडवर्ब है उसका यूज कीजिएगा तो वो ग्रामेटिकली करेक्ट होगा, कि सो का यूज कीजिएगा तब ग्रामेटिकली करेक्ट होगा। उसके हिसाब से ये हमारा rule number point number four लिखा हुआ है। ये कहता है कि कोई भी एडजेक्टिव है तो यहाँ पे आप देखो स्ट्रक्चर मैंने लिखा, कोई भी एडजेक्टिव हो गया, इसके बाद कौन सा क्लाउज लगाना है, that clause लगाना है, मैंने दैट को दैट का यूज किया गया। इसके बाद अगर टू लगा दिए टी ओ ओ टू, तब सही होगा कि मन बाद में उससे पहले होगा। सेंटेंस आप पढ़ोगे, क्लियरली बताया हुआ है कि अगर आप पहले टू का प्रयोग करते हैं, अगर आप पहले टू का प्रयोग करते हैं तो टू का प्रयोग तो क्या करना चाहिए, किस चीज का प्रयोग करना चाहिए, हमें टू के जगह पे सो का प्रयोग करना चाहिए। क्लियर है? सब दिख रहा है एकदम क्लियरली कि जहां पे टू का यूज हो रहा होता है that clause के साथ, वो सेंटेंस ग्रामेटिकली इनकरेक्ट माना जाता है। सेंटेंस स्ट्रक्चर के हिसाब पे लिखते हैं तो लिखा हुआ है Too difficult that, that clause का मतलब क्या हुआ कि अगर आप एडजेक्टिव लिख दिए, एडजेक्टिव लिख दिए, यहाँ पे एडजेक्टिव दोस्त क्या है, डिफिकल्ट। इसके बाद आपने अगर दैट लगाया है, ध्यान देना मैं सबको मार्क कर रहा हूं, अगर आपने यहाँ पे दैट लगाया और दैट के बाद आगे कोई सेंटेंस लिख रहे हैं तो दैट के इस तरह के प्रयोग को that clause का प्रयोग या दैट को क्लाउज के साथ प्रयोग कहा जाता है। दैट शब्द का, that conjunction का, that clause का उपयोग कीजिएगा तो इसका जो पेयरिंग चलता है, इसका जो दोस्त होता है, साथी होता है, किसी भी एडजेक्टिव से पहले ये टू नहीं होता है, क्या होता है, सो होता है। तो जहां पे लिखा हुआ है this work is too difficult that no one that one can hardly try to do it, यहाँ पे टू के जगह पे क्या होना चाहिए, सो होना चाहिए। क्लियर, कोई डाउट नहीं है। फिर कहता है टू का प्रयोग मच के साथ होता है, तो हमें याद रखना चाहिए कि टू मच और मच टू दोनों आता है। आप टू मच का तो बहुत प्रयोग करते होंगे, लेकिन मच टू हो सकता है आपको नया लगे या बिल्कुल उटपटांग लगे, आपको लगे कि नहीं गलत है। तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता देता हूं कि जब टू करना होता है तो पहले मच बाद में टू ऐसे भी लिखा जा सकता है, पहले टू बाद में मच ऐसे भी लिखा जा सकता है, लेकिन दोनों में अंतर होता है। अंतर किस चीज का होता है, किस बात का अंतर होता है? अंतर ये होता है कि टू मच जब हम लिखेंगे तो उसके साथ नाउन लगाना पड़ेगा और मच टू जब लगाएंगे तो उसके साथ एडजेक्टिव लगाना पड़ता है। ध्यान रखिएगा कि अगर टू मच का हम प्रयोग कर रहे हैं तो कौन सा parts of speech लगाना होगा। देखो मैं रेड कलर यूज करता हूं, अगर ठीक लग रहा है तो बताना। टू मच के साथ किसका प्रयोग होता है? नाउन से पहले लगता है। मच टू का प्रयोग किसके साथ होता है? मच टू का प्रयोग एडजेक्टिव के साथ होता है। दिखा, मैंने मार्क किया अलग से। टू मच और मच टू दोनों सही होता है। टी ओ ओ टू जो एडवर्ब है उसके साथ एडजेक्टिव मच का जब यूज करेंगे तो पहले मच बाद में टू ऐसे लिखना भी सही है, और पहले टू बाद में मच ऐसे लिखना भी सही है। लेकिन अंतर होता है अर्थ का, अंतर होता है शब्दों के प्रयोग का। आगे जो शब्द, आगे जो वर्ड्स हम यूज करने वाले हैं टू मच और मच टू के पास, उनमें डिफरेंस से डिफरेंसेस होते हैं, वो डिफरेंट होते हैं। क्या डिफरेंट होते हैं?
टू मच के बाद नाउन आना चाहिए और मच टू के बाद एडजेक्टिव होना चाहिए। अगर हम कहें you are too much sad, तो सैड क्या है यहाँ पे, एडजेक्टिव की नाउन। सैड मने होता है उदास, उदास होता है कैरेक्टर। जब किसी भी शब्द के बारे में आपको कंफ्यूजन हो कि ये एडजेक्टिव है कि नहीं, तो आप क्या करो, उसका कंपैरेटिव सुपरलेटिव बना लो मन में। अगर कंपैरेटिव सुपरलेटिव कुछ बुझा रहा है कि नहीं सही बना तो वो एडजेक्टिव होगा, नहीं बन पा रहा है तो नहीं होगा। ये जनरल नॉलेज के लिए। अब हो सकता है आपसे नहीं बन पा रहा हो क्योंकि आप सोच नहीं पा रहे हैं, लेकिन हो एडजेक्टिव ही तो अलग बात हो गया। एक जनरल आइडिया बताए कि कोई भी शब्द दिया हुआ है और एडजेक्टिव है कि नहीं ये पता करना है, तो क्या करेंगे, बहुत सारे बहुत सारे रास्ते हैं, देख लेंगे साथ में नाउन लगा हुआ है तो नाउन लगा हुआ रहेगा तो एडजेक्टिव होने का चांस है। चांस मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि नाउन के साथ आर्टिकल्स भी होता है, नाउन के साथ प्रीपोजिशंस भी होता है, नाउन के साथ कभी कभी एडवर्ब भी कहीं आता है, जब एडवर्ब पढ़ेंगे तो वो बताएंगे आप। तो सबसे बढ़िया इसमें से है, बहुत सारा ऑप्शंस में से एडजेक्टिव पहचानने का कि फलाना शब्द एडजेक्टिव है कि नहीं, उसके लिए हमें क्या कर लेना चाहिए, उसका कंपैरेटिव सुपरलेटिव बनाओ, बन गया तो है, नहीं तो नहीं है। तो सैड, सैडर, सैडेस्ट, नहीं जानते हो तो जान लो, सैड, सैडर, सैडेस्ट होता है, ये एडजेक्टिव है। और हमने क्या कहा अभी, एडजेक्टिव के टू मच का यूज नहीं होता है, किसका यूज होता है, मच टू का यूज होता है। जैसे मैं आपको कहूं you are too much intelligent, तो गलत हो जाएगा, हमें कहना होगा you are much too intelligent. Clear, समझ में आया? लेकिन कहेगा this process creates too much pain, इस प्रक्रिया से बहुत ज्यादा दर्द होता है। This process creates too much pain, pain क्या है, दर्द, नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, नाउन से पहले क्या लिखेंगे, टू मच। तो अगर कहेंगे this process creates much too pain, तो गलत हो जाएगा। Pain P A I N, दर्द वाला, मच टू पेन नहीं होगा, क्या होगा, टू मच पेन। और कहेंगे this process is much too painful, तो पेनफुल एडजेक्टिव है, मच टू सही होगा। यहां अगर कहें this process is too much painful, ये गलत हो जाएगा।
ठीक है, क्लियर है, एकदम से आसान भाषा में लिखा गया है। तो जितना भी हमने आप काट छाट किया है आपको पढ़ाने में, सबको हम एक बार क्लियर कर देते हैं ताकि नोट्स आपका बेहतर बन सके। ध्यान से चीजों को आप पढ़ो। मैं हर दिन ये बता रहा हूं, आज भी कह रहा हूं आपको कि जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिन पे कभी ना कभी सवाल आया है, चांसेस है कि आएगा ही, और रिपीटेटिवली यूज किया जाता है, रिपीटेडली यूज किया जाता है, वो सारे पॉइंट्स को आपके सामने रखा गया है और एक अच्छा नोट्स तैयार हो जाएगा आपका अगर आप इसको ढंग से लिखते हैं। और फिर जब आप पढ़ लोगे, सिर्फ सीजीएल सीएचएसएल नहीं, कॉम्पिटिटिव इंग्लिश आपका तैयार हो जाएगा, आपका एनडीए सीडीएस तैयार हो जाएगा, आपका एयरफोर्स नेवी तैयार हो जाएगा ग्रामेटिकली। ठीक है, अब आगे कहता है जब एनफ एडवर्ब के रूप में आए तो इसका पोजीशन एडजेक्टिव के ठीक बाद होता है। एनफ एक एडवर्ब है जिसका यूज किसी एडजेक्टिव के साथ अगर कीजिएगा तो एनफ का यूज कीजिए एडजेक्टिव के बाद। जैसे आप अगर कहते हो I am enough rich to buy this car, मैं उतना अमीर हूं इस कार को खरीद सकूं, या इस कार को खरीदने से कहीं ज्यादा मेरी औकात है, तो I am enough rich नहीं कहेंगे, I am rich enough, मैं उतना ताकतवर हूं कि इसको पटक दूं, या इसको पटक देने के हिसाब से मैं कहीं बहुत ज्यादा ताकतवर हूं, इसको पटकने के लिए जितना ताकत चाहिए उससे कहीं बहुत ज्यादा ताकत मेरे पास है। तो I am enough strong नहीं, I am strong enough. Clear है, समझ में आया बात? वही कह रहा है कि अगर एनफ का यूज किसी भी एडजेक्टिव के साथ आप करोगे तो आपको क्या ध्यान में रखना होगा, यह हमेशा उस एडजेक्टिव के ठीक बाद होना चाहिए। ठीक है, लिखा हुआ है एनफ के बाद एडजेक्टिव तो गलत हो जाएगा, एडजेक्टिव के बाद एनफ तो सही हो जाएगा। लेकिन यही बात नाउन में ध्यान रखना गुरु, उल्टा रहेगा। नाउन को एनफ से पहले लगाओगे तो सही होगा, नाउन को एनफ के बाद लगाओगे तो गलत हो जाएगा। क्लियर है?
हाँ दिख रहा है व्हाइट, कोई दिक्कत नहीं है। अब एग्जाम्पल देखो जो हमने आपको बताया, she is enough wise to take a decision, माने वह उतना बुद्धिमान है से कहीं ज्यादा है, खुद एक डिसीजन ले सके। वाइज जो शब्द यहाँ पे लिखा है वो क्या है? एडजेक्टिव। जब एडजेक्टिव के साथ इसको लगाएंगे तो एडजेक्टिव आना चाहिए, एनफ आना चाहिए एडजेक्टिव के बाद। क्या होगा? She is wise enough, ये सही होगा दूसरा, और पहला गलत होगा। क्लियर है? कोई डाउट नहीं है। एक बात और ध्यान में रखना, जो नीचे लिखा हुआ भी होगा सेंटेंस में, एनफ के साथ जब भी एडजेक्टिव यूज करेंगे तो पॉजिटिव डिग्री में यूज करेंगे। I am enough stronger कहते हो तो गलत होगा, I am enough strong कहते हो तो गलत होगा। एनफ कहां आता है? एडजेक्टिव के बाद। I am strong enough, ये सही होगा। और पॉजिटिव डिग्री के अलावा कोई भी I am stronger enough बोल दिए गलत हो जाएगा। एनफ कहाँ आता है? E N O U G H enough, ये आता है एडजेक्टिव के बाद। और जिस एडजेक्टिव के बाद एनफ लगेगा वो एडजेक्टिव नेचर में कैसा रहेगा? पॉजिटिव डिग्री में। ठीक है, ओके। ये पेज में भी नोट आपका तैयार हो जाएगा। क्लियर है? अब अगले पेज पे चलते हैं। अगला रूल कह रहा है कि प्रिफरेबल के बाद हमेशा टू का प्रयोग होता है, then का प्रयोग गलत होता है। मैं लिख देता हूं कुछ शब्द हमेशा याद रखना। Prior, prefer, senior, junior, superior, inferior. अपने साथ अपने साथ then नहीं बल्कि टू लेते हैं। ठीक है, कौन कौन सा होता है? Prior, prefer, senior, junior, superior, inferior, ये सारे शब्द अगर रहें तो हम कंपैरिजन कंपैरिजन मोड में ही रहता है। जब दो का बात होगा, दो हिस्सों का, दो सेक्शन का, दो नाउन का बात होगा, तभी ये लगाए जाते हैं। जैसे अकेले किसी से कोई सीनियर चाहे जूनियर होगा नहीं ना होगा। इन्फेरियर में होता है तुच्छ, खराब, हीन, और सुपीरियर में होता है बड़ा बढ़िया उससे। दूसरा भी प्रोडक्ट सामने रहेगा तब ना कहेंगे हाँ इससे बढ़िया, सबसे बढ़िया, और रहेगा तब ना कि अकेले में नहीं होगा। तो ये नेचुरली कंपैरेटिव मोड क्रिएट करने वाले हैं। और हम जानते हैं कि कंपैरिजन जब लगता है कंपैरेटिव डिग्री में दो सेक्शन, दो नाउन, दो पार्ट्स के बीच में, तब हम then लगा देते हैं, T H A N than. लेकिन इन सारे शब्दों के साथ then का प्रयोग नहीं करके हम किसका प्रयोग करेंगे? Then का प्रयोग नहीं करेंगे, किसका करेंगे? टू का करेंगे। क्लियर? जैसे लिखा हुआ है this book is more preferable than that, ये मोर जो लग गया ये तो और कलह का घर हो गया। क्या होगा? This book is preferable to that. एक बात और ध्यान रखिएगा, ये जो वर्ड्स हैं ये इसी फॉर्मेट में रहते हैं, इनका अलग से पॉजिटिव और सुपरलेटिव बनता ही नहीं है। तो सीनियर को मोर सीनियर, जूनियर को मोर जूनियर, चाहे जूनियरर, सीनियरर, मोर प्रिफरेबल, ये सब जो कहिएगा तो गलत हो जाएगा। किसी भी तरीका से इसमें कंपैरेटिव बनाने वाला दिमाग नहीं लगाना है, ये जन्मजात पैदा ही कंपैरेटिव में हुआ है। ठीक है, समझ में आई? हाँ, सीनियर और जूनियर का सुपरलेटिव बनता है, उसको सीनियर मोस्ट और जूनियर मोस्ट लिखते हैं, मोस्ट सीनियर और मोस्ट जूनियर नहीं लिखते। क्लियर? सीनियर मोस्ट और जूनियर मोस्ट हमेशा याद रखिएगा। बाकी इस पर कंपैरेटिव सुपरलेटिव चलाने का कोई विद्या काम नहीं करता है, ये ज्यों का त्यों है, जैसे वैसे इसमें छेड़छाड़ नहीं होता है, इसी रूप में ही रहता है ये। और then क्या लगाते हैं? टू लगाते हैं। क्लियर?
अब नेक्स्ट देखो क्या है, अगर आए दो एडजेक्टिव एंड से जुड़ा रहे तो दोनों पर कंपैरिजन को लागू कीजिए। माने क्या हुआ कि यदि पहला एडजेक्टिव कंपैरेटिव या सुपरलेटिव फॉर्म में हो तो दूसरा भी सेम डिग्री में होना चाहिए। इसको सीधा जान लो कि एंड से कनेक्टेड एडजेक्टिव अगर होंगे, कौन सा कंजंक्शन होगा? कंजंक्शन होगा एंड। एंड से जुड़ा हुआ दो एडजेक्टिव है या दो से ज्यादा भी है तो सारा एडजेक्टिव को सेम फॉर्मेट में होना चाहिए, कोई भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। क्लियर? लिखा हुआ है both the adjectives must be in the same degree। जैसे एग्जाम्पल पढ़ो, क्या लिखा है एग्जाम्पल में, your friend is the humblest and braver. यहाँ पे हम्बलेस्ट लिखा और हम्बलेस्ट के साथ क्या लिखा है, ब्रेवर लिख दिया है। होना क्या चाहिए था, हम्बलेस्ट एंड यहाँ पे क्या होना चाहिए, ब्रेवेस्ट। क्लियर? पहला सुपरलेटिव में तो दूसरा भी सुपरलेटिव में, पहला पॉजिटिव दूसरा भी पॉजिटिव में, पहला कंपैरेटिव में दूसरा भी कंपैरेटिव में। हाँ, पॉजिटिव कंपैरेटिव और सुपरलेटिव सेंटेंस को देख के बनाइए कि असल में इसमें होगा किसमें, इन्हें कि पहला जिसमें रहेगा बाद वाला को उसी में करेंगे, नहीं, बाद वाला मान लो कंपैरेटिव में है, पहला वाला पॉजिटिव में है और कंपैरेटिव वहां लगना चाहिए, वही सही है। तो पहले जो पॉजिटिव में लिखा हुआ है उसको भी कंपैरेटिव कर देंगे, पहले वाला बाद वाला चक्कर में मत जाना। दो या दो से ज्यादा एडजेक्टिव जुड़े हुए हैं तो सेंटेंस देखो क्या कर रहा है, वहां पे कौन सा एडजेक्टिव फॉर्मेट होना चाहिए, पॉजिटिव डिग्री की, कंपैरेटिव डिग्री की, सुपरलेटिव डिग्री। ये जब तय हो जाए कि कंपैरेटिव होगा कि पॉजिटिव होगा कि सुपरलेटिव होगा, तब जितना भी एडजेक्टिव एंड से जुड़ा हुआ है सब सेम डिग्री में होना चाहिए, तब अलग नहीं होना चाहिए। ये रूल कह रहा है। क्लियर है? कोई डाउट नहीं है? लिखा हुआ है she was junior but wiser than Radhika. तो इसके साथ एक और बात ध्यान रखना है, कि अगर उस नेचर के एडजेक्टिव जुड़े हों जो कंपैरिजन में कुछ खास शब्द लेते हैं अपने साथ, तो उन वो जितना भी खास शब्द लेते हैं अपने साथ सबको उसके साथ लगा दीजिए। जैसे इस एग्जाम्पल को पढ़ो, लिखा हुआ है ना, she was junior but wiser than. तो हम जानते हैं कि जूनियर के साथ टू लगता है और वाइजर के साथ then लगता है। तो वाइजर को तो अपना वाला then मिल गया, लेकिन जूनियर को अपना वाला टू नहीं मिला। तो इस सेंटेंस को एक्चुअली क्या लिखना चाहिए था, पूरा सेंटेंस हो जाता she was junior to and sorry but, और यहां से आगे हो जाएगा वाइजर देन राधिका की। वह राधिका से जूनियर तो थी लेकिन बुद्धिमान थी, तो जूनियर को अपना वाला प्रीपोजिशन कंपैरिजन के लिए जो then का जगह टू होता है वो सप्लाई कर देंगे। क्लियर। आठवां रूल कह रहा है कि जब दो adjectives के बीच तुलना दर्शाना हो तो एडजेक्टिव का कंपैरेटिव are E R जोड़कर नहीं बनाया जाता और ना ही एडजेक्टिव के इर्रेगुलर कंपैरेटिव का प्रयोग करता है। ऐसी स्थिति में सिंपल फॉर्म का प्रयोग होता है। क्या क्या होता है तुलना में, इस बात को ध्यान रखिए, इस ये कैसे समझिएगा। तो तुलना जो होता है वो दो तरीके से होता है। किसी एक गुण के आधार पे दो नाउन के बीच में तुलना हो सकता है। जैसे एक गुण हुआ लंबा होना, तो कहेंगे श्याम ज्यादा लंबा है और राम कम लंबा है, दोनों को लंबाई पर तुलना किए। अमीरी पर तुलना करेंगे, कहेंगे मोहन ज्यादा अमीर है और सोहन कम अमीर है, यही ना कहेंगे। लेकिन अगर एक ही नाउन हो और उसके दो गुणों का तुलना करना हो कि सर आप काला कम है और मोटा ज्यादा है, मेरा ही दो क्वालिटी तुलना में लिया गया नहीं। कहेगा किसी को कि आप बुद्धिमान कम हैं लेकिन लंबा ज्यादा है, तो किसी एक ही नाउन का दो क्वालिटी जब आपस में तुलना में लगा दे तब क्या होता है, आप एडजेक्टिव को पॉजिटिव डिग्री में लिखिए, तब कंपैरेटिव में मत लिखिए। ठीक है, दो के बीच में कंपैरिजन लगेगा लेकिन दो एडजेक्टिव एक ही आदमी का दो गुण का तुलना हो गया नहीं, चाहे एक ही नाउन का हो गया कि ये वाला एसी भारी ज्यादा है और यूजफुल कम है, एक ही एसी की बात हो रही है, उसके दो गुण का आपस में तुलना लग रहा है, क्या यही एसी का दो गुण कम है। तो किसी एक नाउन के दो गुण का तुलना किया जाए कि ये गुण इसमें ज्यादा है और ये गुण इसमें कम है, तब हम गुणों को, एडजेक्टिव को पॉजिटिव डिग्री में रखते हैं। क्लियर? जैसे लिखा हुआ है क्या, your friend is braver than intelligent, your friend is more brave than intelligent. ध्यान किस बात पे रखना है कि हमें हमेशा कौन सा डिग्री यूज करना है, जब तब किसी एक ही नाउन के दो गुणों को दो गुणों की आपस में तुलना होती है तुलना होती है तब adjectives को, और गुण जो लिखा हुआ है ना एडजेक्टिव हुआ, adjectives को पॉजिटिव डिग्री में लिखिए, पॉजिटिव डिग्री में लिखिए, है ना। और क्या होता है, एक और बात का ध्यान रखना होता है, तथा जो गुण ज्यादा हो, तो जो गुण ज्यादा हो उसको मोर के साथ लिखिए, एम ओ आर ई, मोर के साथ लिखिए। अब ध्यान देना ये क्या कह रहा है, अगर राम के बारे में कहोगे कि राम लंबा ज्यादा है और बुद्धिमान कम है, तो क्या लिखेंगे, Ram is more tall than intelligent. Than comparative का यूज के लिए आता है प्रीपोजिशन। इसके बाद मोर टॉल लिखना है, मतलब जो भी एडजेक्टिव यूज हो रहा है ये दोनों को किस डिग्री में रखना है, पॉजिटिव डिग्री में रखना है। और ये जो पॉजिटिव डिग्री में है इसके आगे क्या लगाना है, मोर। ध्यान देना, पहले हम लोग ने क्या पढ़ा था कि अगर एडजेक्टिव को हम कंपैरेटिव डिग्री में में आर ई आर लगा देते हैं और एक से ज्यादा सिलेबल वाला जो होता है उसके आगे मोर लगाते हैं। तो कहोगे कि सर जी यहाँ पे तो टॉल का टॉलर होना चाहिए था, आप लिख रहे हैं टॉलर काहे नहीं लिख रहे हैं? तो यही रूल है जिस पे ध्यान देना है। जो एडजेक्टिव है वो रहेगा पॉजिटिव डिग्री में ही, और जो ज्यादा रहेगा, जिस गुण का ज्यादा बताना है कि ये गुण ज्यादा है उसमें, उसके आगे क्या लगा देना है हमें, मोर लगा देना। ये आर ई आर लगने वाला रहे तो भी और नहीं लगने वाला रहे तो भी उसके आगे मोर ही लगाना है। जैसे लिखना होगा सोहन बूढ़ा ज्यादा है और इंटेलिजेंट कम है, तो क्या लिखेंगे, Sohan Sohan is more old than intelligent. More older भी नहीं लिखेंगे और खाली ओल्डर भी नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एडजेक्टिव रहेगा दोनों पॉजिटिव डिग्री में, मोर ओल्ड और इंटेलिजेंट, और जो ज्यादा रहेगा उसके आगे मोर लगाएंगे। वो आर ई आर लग के बनने वाला रहे चाहे मोर लग के बनने वाला रहे, सब के साथ आगे मोर ही लगाएंगे। क्लियर, कोई डाउट नहीं है? तो वही ये रूल कह रहा था कि अगर हम दो एडजेक्टिव के बीच में तुलना करते हैं, दो एडजेक्टिव के बीच में तुलना करने का मतलब क्या हुआ, यही मतलब हुआ कि अक्सर हम तुलना दो नाउन के बीच में करते हैं, ये एसी बढ़िया है, वो एसी खराब है, ये आदमी लंबा है, वो आदमी नाटा है, ये मकान ज्यादा उजला है, वो कम, मकान कम उजला है, ऐसा तुलना करते हैं। लेकिन अगर एक ही नाउन को चुने उसी का दो गुण तुलना कर दें कि आप लंबा ज्यादा है और कमजोर कम है, है ना, आप मेहनती ज्यादा हैं होशियार कम है, एक ही आदमी का दो गुण जब तुलना करने लगे तो दोनों को पॉजिटिव डिग्री में रखते हैं, और जिस गुण के बारे में कहना है कि ये गुण आप में ज्यादा है उसको पहले लिखेंगे और उसके आगे क्या लगा देंगे, मोर लगा देंगे। क्लियर है? किधर गया, उसके पहले मोर का यूज होता है। ठीक है ना, समझ में आई बात? अब अगला रूल कह रहा है कि तुलना दर्शाने के लिए अलग अलग प्रकार के डिग्री का यूज किया गया है। तो ध्यान क्या रखना है इसमें कि जितना भी डिग्री है, जितना भी एडजेक्टिव है, इस केस में सारा एडजेक्टिव अपने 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 रूप, जिसको हम डिग्री बोलते हैं, इसमें में पूरा होना चाहिए। मतलब कह रहा है कि अगर ऐसा स्थिति आ जाए कि एक ही सेंटेंस है और उसमें क्या हो, दिख रहा है रेड में, है ना, उसमें क्या हो जाए कि पॉजिटिव भी लिख दिया, कंपैरेटिव भी लिख दिया, सुपरलेटिव भी लिख दिया, या तीन गो में से कोई दुए गो लिखा चाहे तीनों लिख दिया, तो ध्यान एक ही बात पर देना होगा कि जितना भी फॉर्म लिखा गया है, जितना भी अलग अलग डिग्री लिखा गया है, सबको लिखने का तरीका अलग अलग है। पॉजिटिव डिग्री को एज एज चाहे सो एज के बीच में लिखते हैं, कंपैरेटिव डिग्री में आर ई आर मोर लगा के then चाहे टू लगाते हैं, सुपरलेटिव में उसके आगे द लगाते हैं, एस टी एस टी चाहे मोस्ट लिख के, जरूरत जैसा होता है वैसा, जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। तो कहता है अपने आप में सारा फॉर्मेट कंप्लीट होना चाहिए, अधूरा नहीं होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल देखो, क्या लिखा हुआ है एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल कर रहा है he is as confused if not more confused than you. अब देखिए मोर कंफ्यूज जो लिखा है तो इसके साथ तो then लगा दिया कंपैरेटिव के साथ, लेकिन ये जो पॉजिटिव डिग्री में लिखा है एडजेक्टिव को, तो एक ही तरफ एज लिखा है, यहाँ दूसरा तरफ भी एज होना चाहिए था। क्या होता है ये एज है, चाहे क्या होता है सो एज तो होता है, तो क्या होगा यहाँ पे हो जाएगा he is as confused as if not more confused than you. क्या होगा, he is as confused as, एक और एक्स्ट्रा एज यहाँ पे लगेगा, he is as confused as if not more confused than you, तब ये सही होगा। फिर है he is as intelligent and smarter than you at executing any task, किसी भी काम करने में वह आपसे उतना ही तेज और कहीं ज्यादा स्मार्ट है। हो जाएगा यहाँ पे क्या, एज इंटेलिजेंट एज, यहां भी दूसरा। क्लियर, समझ में आया? रूल टेन क्या कहता है, दो क्रियाओं के बीच पैरेलल इंक्रीज या डिक्रीज दर्शाने के लिए हमेशा थ्री होता है। पैरेलल इंक्रीज या डिक्रीज किसको कहते हैं?
समय के साथ एक गुण बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, एक गुण घट रहा है तो दूसरा भी घट रहा है, उसको कहते हैं समय के साथ दो गुणों का बढ़ना या घटना, जिसको पैरेलल इंक्रीज या डिक्रीज कहते हैं। तो इसमें हमेशा कंपैरेटिव डिग्री लगाना चाहिए। और इसमें एक बात का ध्यान रखना होता है कि उसके आगे आर्टिकल तो लगता है, जैसे the older the better, जितना पुराना उतना। Higher you go the colder you या the cooler you feel, जैसे जैसे ऊपर जाते हैं वैसे वैसे ठंडा बढ़ते जाता है। The healthier the healthier you eat the stronger you become, जितना हेल्दी आप खाते रहते हैं उतना ही स्ट्रोंग आप होते जाते हैं। ठीक है, आज का सेशन यहीं एंड करते हैं, कल फिर से आएंगे। Thank you.